कोल वॉशरी में 1200 करोड़ रुपयों का घोटाला हुआ है। इस भ्रष्टाचार में बावनकुले लिप्त है, ऐसा आरोप जय जवान जय किसान संगठन के प्रशांत पवार द्वारा किया गया है। इस मुद्दे पर बोलते हुए बावनकुले बोले कि इम्पोर्टेड कोल का दाम कोल वॉशरी के कोल के दामों से बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए इम्पोर्टेड कोल लाना और पावर स्टेशन चलाना ये महंगा होता है। इसीलिए इंडियन कोल को वॉश कर पावर स्टेशन चलाना ये हमारी भूमिका थी। इसीलिए हमारे सरकार में कोल वॉशरी शुरू करने का निर्णय लिया गया, लेकिन पूरी प्रक्रिया वर्तमान सरकार के कार्यकाल में हुई है। अगर ऐसा कोई घोटाला हुआ है तो राज्य सरकार द्वारा एसआईटी लगाकर जांच करनी चाहिए।
कोल वॉशरी का निर्णय इसलिए हुआ है, पूरे देश में कोल वॉशरी चल रही है। कोल वॉशरी जिनको समझती है उसने समझ लेना चाहिए। जब राज्य में इंपोर्टेड कोल आता था उसका रेट कोल वॉशरी के कोल से बहुत ज़्यादा महंगा है। इंपोर्टेड कोल लाना और पावर स्टेशन चलाना ये बहुत महंगा होता है, इसलिए इंडियन कोल को वॉश करके हमारा इंपोर्टेड कोल की लेवल पर लाना और पावर स्टेशन चलाना ये भूमिका थी करके हमने कोल वॉशरी चालू करने का निर्णय लिया। हमारे सरकार में केवल हमने निर्णय लिया, पूरी प्रक्रिया ये सरकार में हुई है। अगर प्रशांत पवार जी और कोई नेता को लगता है कि गलतियां हो रही है, भ्रष्टाचार हो रहा है, तो एसआईटी की मांग करे, एसआईटी सरकार ने लगाए और इंक्वायरी करे। हमारे सरकार ने तो इंपोर्टेड कोल बंद कर दिया। इतना महंगा कोल लाना, इंपोर्टेड कोल, उसके बजाय इंडियन कोल यूज करना, डब्ल्यूसीएल का अपने इंडियन कोल यूज करने का निर्णय हमने लिया। तो इंपोर्टेड कोल बंद करना इस वजह से हमने किया है। लेकिन अभी अगर वहां कुछ होता है तो यह जवाबदारी राज्य सरकार की, हमारी नहीं है।